नवशकर मैहु सुख्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वाकत है सूरी की आराधना का महापर्व छट पूजा 18 नवंबर से शुरू हो चुका है 20 और 21 नवंबर को सूरी को विशेश अर्ग दिया जाएगा ऐसे में जोतिशाचारियों के मताबिक छट पूजा के अलावा रोज सुबह भी सूरी की पूजा करनी चाहिए इस पूजा से घर परिवार और समाज में मान सम्बान की प्रापती होती है रोज सुबह सूरीयोदय के समय अर्ग अर्पत करना बेहद शुब फलदाई होता है ऐसे में आपको बता दें कि छट पूजा के अलावा भी अन दिनों में आप सूरी को जल चढ़ाने के लिए तामबे के लोटे का ही इस्तमाल करें सूरी के लिए रविवार को गुड का दान करना भी शुब माना गया है जल चढ़ाते समय सूरी को सीधे नहीं देखना चाहिए गिरते जल की धारा में सूरीदेव के दर्शन करना चाहिए जिन लोगों की कुंडली में सूरी शुब स्थती में नहीं है उन्हें सूरी को रोज जल चढ़ाना चाहिए इसे सूरी के दोश दूर होते हैं सूरीदेव की कृपा से घर परिवार और समाज में मान सम्मान की भी प्राप्ती होती है अर्ग देते समय सूरी अर्ग मंत्र का जाप जरूर करें ओम एही सूरी देव सहस्त्राशो तेजो राशी जगत पते अनुकंपया मा भगवत्या ग्रणार्ध्य दिवाकरा साथी आप ओम सूर्याय नमा ओम आदित्याय नमा और ओम नमो भासकराय नमा अर्ग्य समर्पयामी इन मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें